Hello students, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, किंडरगार्टन से लेके क्लास 12 तक की। CBSE board के कोर्सेज के साथ साथ आपको अदर स्टेट बोर्ड के भी कोर्सेज अवेलेबल है इन हिंदी मीडियम, जैसे कि UP board, Bihar board, Delhi board के कोर्सेज प्रॉपर सिस्टमैटिक वे में, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। डेली प्रैक्टिस सेट्स के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, प्रैक्टिस भी करते जाइएगा। ई बुक्स और ई नोट्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो भटकने की बात नहीं बनती है। हम क्या करेंगे, हमारा जो टॉपिक रहने वाला है आज का, how historians study the Rigveda, ये हम जानने वाले हैं। हमने ऋग्वेद के बारे में बहुत सारी चीज़ें देखी, कितने भजन होते हैं, उसे क्या बोलते हैं और अदर चीज़ों में क्या बोलते हैं, किसने कंपोज करा, कब कंपोज हुआ, कब वो प्रिंट फॉर्म में आया, ये सारी चीज़ें हमने ऋग्वेद के बारे में जानी है। क्या आपको याद है? मुझे बताइए कि ऋग्वेद कब कंपोज हुए थे और सबसे ओल्डेस्ट वेदा कौन सा है, मुझे अभी के अभी कमेंट में बताइए। मैं एक बार आपको रिवाइज कराऊंगी, रिकॉल कराऊंगी, ऐसा कुछ भी नहीं है कि बस हो गया तो हो गया, ठीक है। आपको क्या करना है, फटाफट से बस आपको एक चीज करनी है, लाइक कर देना है, शेयर कर देना है अपने क्लासमेट्स को, और कमेंट करके जो मैंने क्वेश्चन पूछा है कि ऋग्वेद कब कंपोज हुआ था ये बता दीजिए, ठीक है, ये फटाफट से बता दीजिए। हम अगर जाने, रिवाइज करें पुरानी चीजें, रिवीजन करें, क्योंकि जरूरी है। आगे पार्ट पीछे सपाट का किस्सा मुझे बिल्कुल नहीं पसंद, मतलब वो अच्छा भी नहीं होता है ना, नुकसानदेह होता है, है ना। कुछ ऐसा नहीं कि मुझे नहीं पसंद है तो, बट वो अच्छा नहीं होता है। ऋग्वेद हमने क्या देखा था, कंपोज कब हुआ था? कंपोज हुआ था, अगर मैं अलग कलर से इसलिए लिख रही हूं ताकि समझ में आए आपको अच्छे से, 3500 years ago, 3500 years ago compose हुआ था, ठीक है। Then हम क्या जानेंगे, then हमसे बोला है कि ओल्डेस्ट वेद, ओल्डेस्ट वेद कौन सा है, मैंने अभी जो आपसे पूछा था, ओल्डेस्ट वेद कौन सा है हमारा ऋग्वेद, ठीक है। Then हमने क्या देखा था, टोटल कितने वेद हैं, टोटल वेद कितने हैं हमारे, 4 वेद। कौन से? 4 वेद। कितने वेद आ रहे हैं हमारे भाई? 4 वेद, ठीक है। नाम बता पाओगे उन 4 वेद के?
उस टाइम के इंपॉर्टेंट गॉड्स कौन से थे? अच्छा मुझे बताओ, पहले तो चार वो वेद कौन से कौन से, एक तो हमने चलो लिख दिया ऋग्वेद, एक था अथर्ववेद, यजुर्वेद और सामवेद। अथर्ववेद, यजुर्वेद और सामवेद, ये हमारे तीन वेद, और फोर्थ हमारा ऋग्वेद, जिसमें सबसे ओल्डेस्ट है हमारा ऋग्वेद। फोर वेद है, मैंने लिख दिया है। अब ये बताओ इंपॉर्टेंट गॉड्स कौन से मेंशन थे, इंपॉर्टेंट गॉड्स कौन से मेंशन थे ये बता दीजिए। देखे थे ना हमने, देखो कौन से कौन से गॉड देखे थे हमने। अग्नि, जिसको क्या बोलते हैं, अग्नि गॉड को क्या बोल रहे हैं भाई, गॉड ऑफ फायर, ठीक है। सेकंड हमारे कौन से गॉड है, सेकंड हमने देखे थे इंद्र। इंद्र क्या थे, इंद्र थे वॉरियर गॉड, थे कि नहीं थे, कुछ गलत तो नहीं कह रही। चलो तीसरे हमारे थे सोमा। कौन थे हमारे, सोमा थे, जिसका मतलब है it's a plant from which special drink, है ना, ऐसा प्लांट जिससे क्या होता है स्पेशल ड्रिंक बनाई जाती है। ये सब हमने देखा। और क्या क्या देखा था, और कुछ याद आ रहा है, आना ही चाहिए। पहला हमने कंपोज कब हुआ ये देखा, सेकंड हमने देखा, थर्ड हमने देखा, फोर्थ ये देखा हमने। और भी चीजें देखी थी। क्या रहता है इसमें, इसमें रहते हैं, फिफ्थ हम बात करें, क्या मिलेंगे हमें यहाँ पे, हमें मिलेंगे यहाँ पे हाइम्स। क्या मिलेंगे, हाइम्स। क्या मिलेंगे हमें यहाँ पे, नहीं इसको उससे लिख लेते हैं। अच्छा इसको क्या बोलते हैं, हाइम्स को हम क्या बोलते हैं, हाइम्स को हम क्या बोलते हैं, हिंदी में क्या बोलते हैं, ताकि याद आ जाएगा आपको तो बेटर रहेगा। हम भजन बोलते हैं। कितने, ऑलमोस्ट थाउजेंड्स ऑफ हाइम्स, जिनको और क्या बोलते हैं, अदर नेम हम क्या लेते हैं, अदर नेम हम लेते हैं सुक्ता, और क्या लेते हैं, अदर नेम हम लेते हैं सुक्ता और वेल सेड।
ठीक है, ठीक है, सुक्ता और वेलसेट कहते हैं। तो ये सब हमने क्या जाना, हमने ये सब जान लिया किसके बारे में भाई, जो जिस तरीके से ऋग्वेद का हमने बेसिकली इंफॉर्मेशन जो हमने पढ़ी थी। और हमने क्या पढ़ा था, और अगर मैं यहाँ पे लिख लूँ, चलो इसको और लिखते हैं, ज़रूरी है ना रिवीजन करना है। यहाँ पे एक पॉइंट और लिख लूँ, 6 अगर मैं पॉइंट बना के लिख लूँ, 6 point mostly composed by, mostly कौन कंपोज करता था? मैन। कौन कंपोज करते थे? Man. Learn by, learn by, recite by, taught by, है ना, learn and taught by man. ये सब हमने देखी थी। और फिर हमने देखा था, ऐसा नहीं था कि मैन, हमने ये देखा था फ्यू, इसको मैं ग्रीन कलर से ही लिख देती हूँ ताकि समझ में आए अलग ही, या येलो से, few were composed by women, few were composed by women. अच्छा, ये सब मैं इसलिए लिख रही हूँ, मैं इसीलिए लिख रही हूँ ताकि एक रिकॉल हो जाए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये सब जानना है, हर एक चीज़ इंपॉर्टेंट थी। तो मेन मेन जो चीज़ें थी मैंने लिख दी है। देखो कंपोज कब हुआ था हमारा ऋग्वेद, तभी तो हम आगे का पढ़ेंगे कि कैसे से डिटेल ली। हमारा ऋग्वेद जो कंपोज हुआ था वो 3500 ईयर्स अगो कंपोज हुआ था। ओल्डेस्ट वेद कौन सा है? ऋग्वेद। टोटल वेद कितने हैं हमारे? 4 वेद हैं। कौन से कौन से हैं? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। इंपॉर्टेंट गॉड्स कौन से माने जाते थे? अग्नि, इंद्र और सोम। अग्नि जिन्हें गॉड ऑफ फायर भी कहा जाता है, इंद्र जिन्हें वॉरियर गॉड कहा जाता है, ठीक है। सोम एक टाइप का प्लांट है जो स्पेशल ड्रिंक बनाने के काम आता है। हाइम्स क्या होते हैं, जिसे हिंदी में हम भजन बोलते हैं, तो almost thousands of hymns were there, ठीक है, जिसको हमने क्या कहा था, जिसको सुक्ता और वेलसेट भी कहा जाता है। हमने ये भी देखा था कि जो ऋग्वेद है मोस्टली कंपोज कौन करता था, कंपोज करना, उसको लर्न करना, उसको पढ़ाना, ये जो काम रहते थे वो मेन के रहते थे मोस्ट जो है।
अब कह रहे हैं कि few were composed by women, कुछ जो है वुमेन भी कंपोज करती थी। ऐसा कुछ भी नहीं है कि सिर्फ जो है मेन ने किया। क्लियरली मैंने लिखा है कि few were composed by women. इसमें एक चीज रह गई है कि अगर हम बात करें जो हमारा ऋग्वेद का प्रिंट कब हुआ था, है ना, प्रिंट कब हुआ था। अब मैं यहाँ कहाँ लिखूं, चलो ऊपर रिविजन को हटा के यहाँ पे लिख देती हूँ, है ना, पार्टीशन कर देते हैं ऐसे, नहीं इसी के ऊपर लिख देते हैं ऋग्वेद ऑलमोस्ट 200 years ago. Just आपके रेफरेंस के लिए लिख रही हूँ, अदरवाइज हमने पढ़ा है कि ऋग्वेद जो प्रिंट हुए थे ऑलमोस्ट कब प्रिंट हुए थे, देखो बने कब थे, प्रिंट कब हुए थे, बने थे 3500 ईयर्स अगो और प्रिंट कब हुए थे, प्रिंट हुए थे 3500 ईयर्स अगो, ठीक है, 3500 years ago वो कंपोज हुए थे, my mistake, and 200 years ago print हुए थे। पहले कंपोज हुए, उसके काफी टाइम बाद इसे लिखा गया, बट ये प्रिंटेड फॉर्म में कब आए, ऑलमोस्ट 200 सालों पहले, लगभग अभी के अभी ये समझ लीजिए, तभी बिल्कुल रिसेंट नहीं कहेंगे कि 2 साल या 2 हफ्ता पहले, बट फिर भी 3500 के कंपैरिजन में तो यही बोलेंगे ना कि अभी का। तो ये सारा सब कुछ हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैंने रिपीट कर दिया। आया समझ में? चाहो तो जस्ट आपके किस बेसिस पे आपको ऐसा लगे कि भाई अच्छे से पढ़ना है, देखना है, तो आप क्या कर सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। क्या कर सकते हो आप, फटाफट से स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हो। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए जस्ट रिवीजन के पर्पज से, ठीक है, ले लिया स्क्रीनशॉट। अब हम आएंगे हमारे आज के टॉपिक में। ओके, मैं सब ये रब कर रही हूँ, नहीं तो सारा कॉन्सेंट्रेशन इसमें रहेगा और यहाँ नहीं जाएगा। अब क्या कर दो भाई, फटाफट से लाइक भी कर दो। अब आएंगे हमारे टॉपिक पे, how historian study the Rigveda. जब हम कह रहे हैं कि ऋग्वेद में ऐसा था, ऋग्वेद में भजन लिखे जाते थे जो, और हाँ मैंने ये भी नहीं बताया, भूल गई, मेरे माइंड से निकल गया कि जो हाइम्स होते थे वो किसके लिए थे, गॉड्स और गॉडेसेस को, मतलब देवी और देवताओं को प्रेजिंग के लिए गाए जाते थे, ठीक है, रिसाइट किए जाते थे। ओके, अब हिस्टोरियन जो है ऋग्वेद को स्टडी कैसे करते थे? हम कह रहे हैं कि ऋग्वेद में ऐसा लिखा है, ऋग्वेद में ऐसा पता चलता है, पर इसको स्टडी कैसे करते हैं? हमने तो देखा था कि जो संस्कृत लैंग्वेज में ऋग्वेद होती वो कैसी थी, उसकी जो लैंग्वेज है और जो आज की संस्कृत है उसमें काफी डिफरेंस है। तो समझा कैसे गया, देखते हैं। Historians like archaeologists find out about the past, but in addition to material remains, they examine written sources as well. Historians कौन कौन हो गए, जैसे आर्कियोलॉजिस्ट, हिस्टोरियन हो गए, आर्कियोलॉजिस्ट हो गए, उन्हें कैसे पता चला about the past? But in addition to the material remains, they examine written sources as well. मतलब उन्हें मटेरियल जो मिलते थे, आर्कियोलॉजिस्ट क्या करते थे, अरे यहाँ पे तो खुदाई में पॉट मिल गया, अरे यहाँ पे सिक्के मिल गए, ये मूर्ति मिल गई, ये महल मिल गया, ये टूटी हुई ब्रिक्स मिल गई, या जगह मिल गई, यानी पुराने से रिलेटेड पता चला इतनी पुरानी है, ये है वो है, ये हमें पता चला। बट सिर्फ इन्हीं के थ्रू पता नहीं चलता, हमें और भी चीज़ों के थ्रू जानकारी मिलती है पास्ट की। वो चीज़ें क्या है? वो चीज़ें हैं रिटर्न सोर्सेज के थ्रू भी। रिटर्न सोर्सेज को जब हम एग्जामिन करेंगे, जो लिखित में है, जो रिटर्न में है, जब उनको हम एग्जामिन करेंगे, उनको समझेंगे, तो उनके थ्रू भी काफ़ी कुछ जानकारी हमें मिल जाएगी। Let us see how they study the Rigveda. अब हम देखते हैं ऋग्वेद को स्टडी करते कैसे थे, कौन सी जादू की छड़ी चलाते थे जो स्टडी कर लेते थे ऋग्वेद को। हम तो कह रहे हैं कि वो तब की अलग संस्कृति, आज की संस्कृत अलग है। देखते हैं। Some of the hymns in the Rigveda are in the form of dialogues. क्यों? क्योंकि कुछ जो ऋग्वेद के जो हाइम्स है, मतलब भजन है, वो कैसे डायलॉग के फॉर्म में। डायलॉग जैसे हम बोलते हैं ना कि तुमने एक लाइन बोली, मैंने एक लाइन बोली, डायलॉग बोलो कि मैं चोरी नहीं करूंगी, तो आपने बोला कि नहीं चोरी करनी पड़ेगी, नहीं तो खाना नहीं मिलेगा, मेरे लिए चोरी करके लाओ, है ना, ऐसे इस तरीके से। या बोलेंगे पढ़ाई करो, पढ़ाई नहीं करूंगी। डायलॉग जो मूवीज या टीवीज में हम सुनते हैं। तो ऐसे ही ऋग्वेद में कुछ डायलॉग्स हैं एक्सचेंज, जो बातें होती हैं, डायलॉग एक्सचेंज होते हैं, तो ये इसको कुछ मेंशन है, कुछ भजनों में ऐसा भी मेंशन है, तो ये देखा जाता है। This is a part of one such hymn, a dialogue between a sage named Vishwamitra and two rivers, Beas and Satluj, that were worshipped as goddesses. देखो, हम कह रहे हैं कि हम ये सोर्सेस को रीड कैसे करते हैं, इन सोर्सेस को पढ़ते कैसे हैं। तो कैसे पता चला? जब इनमें कुछ भजन थे, जो हाइम्स थे, वो किस फॉर्म में थे? वो फॉर्म में थे जैसे डायलॉग। अब डायलॉग that means बातें चल रही हैं, कॉन्वर्सेशन चल रहा है। जब बातें पढ़ेंगे, थोड़ा सा आइडिया लगेंगे तो समझ में आएगा ना कि क्या मतलब है, तो इसके थ्रू भी हमें पता चल जाता था। अब एक पार्ट है जो हम पढ़ेंगे, वो किसके बीच का कॉन्वर्सेशन है, वो डायलॉग है। वो डायलॉग किसके बीच है? वो डायलॉग है एक ऋषि। ऋषि कौन? ऋषि विश्वामित्र। ठीक है, ऋषि सुना होगा, ऋषि विश्वामित्र। सेज का मतलब क्या होता है? ऋषि। और दो रिवर के बीच में है, ऐसी दो रिवर जिनको गॉडेस के तौर पे क्या करा जाता था, वर्शिप किया जाता था। कौन सी दो रिवर थी? ब्यास, ब्यास नदी और सतलज। ठीक है, कौन सी नदी थी? ब्यास और सतलज। कौन सी नदी भाई? ब्यास और सतलज, ये लिखा है ना मैंने यहाँ पे, इसलिए बना दिया, ऐसे में जल्दी याद हो जाएगा। अभी जो दो रिवर हैं, ये इनका कॉन्वर्सेशन किसके साथ है? इनका कॉन्वर्सेशन हो रहा है, जो डायलॉग एक्सचेंज हो रहे हैं, किनके साथ हो रहे हैं?
इनके डायलॉग एक्सचेंज हो रहे हैं भाई विश्वामित्र के साथ। कौन है वो? सेज है। सेज का मतलब क्या होता है? सेज का मतलब होता है ऋषि मुनि, ठीक है, ऋषि। क्या क्या करते थे? सतलज और जो ब्यास है उनको पहले वर्शिप की जाती थी, उनकी पूजा की जाती थी। तो इनके बीच का एक पार्ट है, मतलब इनके जो डायलॉग्स जो एक्सचेंज हुए इसका एक पार्ट है जो ऋग्वेद में है, तो उसको पढ़ के हमें चीज़ें समझ में आती है। क्यों? हमें पता करना है ना कि ऋग्वेद में जो लिखा है उसको स्टडी कैसे कर सकते हैं। तो कुछ जो हाइम्स होते हैं, भजन होते हैं, वो डायलॉग के फॉर्म में होते हैं। अब हम किनका डायलॉग समझेंगे? हम समझेंगे जो विश्वामित्र और किसके बीच में हुआ है, विश्वामित्र, ब्यास और सतलज नदी के बीच में हुआ है, जिनकी पूजा की जाती थी पहले। किसकी? सतलज और ब्यास नदी की। आगे बढ़े, चलो। A page from a manuscript of the Rigveda. This manuscript of Rigveda on birch bark was found in Kashmir about 150 years ago. It was used to prepare one of the earliest printed texts of the Rigveda as well as an English translation. It is now preserved in a library in Pune. ये क्या है? पुणे महाराष्ट्र। ये ऋग्वेद है, है ना, ये मनुस्क्रिप्ट है ऋग्वेद की। अच्छा, ये मनुस्क्रिप्ट क्या होता है? मनुस्क्रिप्ट का मतलब बता दो। अच्छा क्या होता है ये तो ठीक है, मनुस्क्रिप्ट का मतलब कृपया करके बता दो। सी यहाँ पे खा गई मैं, सी लिख लेना। मनुस्क्रिप्ट, मनुस्क्रिप्ट, मनु का मतलब क्या होता है? हैंड। जो स्क्रिप्ट हैंड रिटन हो, जिसे हाथों से लिखी गई हो, उसको मैन्युस्क्रिप्ट बोलते हैं। हमने बहुत ही अच्छे से ये हमारे पुराने चैप्टर्स में पढ़ा है, कुछ भी नया और अद्भुत और अनोखा नहीं है। हमने मैन्युस्क्रिप्ट्स और इंस्क्रिप्शंस का डिफरेंस देखा था। अच्छा, पुराना रिकॉल करें तो क्या याद है कि ये मैन्युस्क्रिप्ट क्या होती है, किसमें लिखी जाती है? मैन्युस्क्रिप्ट किसमें लिखी जाती है? हम देखते हैं ना छाल में, बर्च, किसके एक स्पेशल पेड़ है जिसमें, जैसे बर्च बार के, बर्च की जो पेड़ है उसकी छाल में, बार को हम बोलते हैं ना पेड़ की छाल ऐसे निकलती है छाल में, ठीक है, उसमें लिखा जाता था। जो कहाँ मिली, कहाँ मिलता था? कश्मीर में। तो एक पेज है जो ऋग्वेद का मैन्युस्क्रिप्ट में, मतलब फॉर्म में ऐसे उसमें लिखा हुआ है ऋग्वेद के बारे में, उसकी इंफॉर्मेशन है। About 150 years ago, it was prepared one of the earliest printed texts on the Rigveda. ये लगभग कितनी पुरानी है? 150 years ago. कितनी? About 150 years ago, it was used to prepare one of the earliest printed texts of the Rigveda. Rigveda के printed text के फॉर्म में इसको करने के लिए काम आते थे। As well as English translation, और English translation के लिए भी काम आते थे। Manuscript है। It is now preserved. इसको संभाल के कहाँ रखा हुआ है? इसको संभाल के रखा हुआ है किसकी लाइब्रेरी में? पुणे महाराष्ट्र, है ना, पुणे की लाइब्रेरी होगी जो पुणे महाराष्ट्र में, वहां की लाइब्रेरी में इस मैन्युस्क्रिप्ट को संभाल के रखा है जिसमें ऋग्वेद के बारे में है। आया समझ में? आगे बढ़े, मनुस्क्रिप्ट क्या होती है और इंस्क्रिप्शन, अच्छा याद है क्या होते हैं? इंस्क्रिप्शन जो हम देखते हैं हार्ड सरफेस पे लिखा जाता है, जैसे हम पत्थर या मेटल पे ऐसे गोद देते हैं, ऐसे लिख देते हैं, तो वो इंस्क्रिप्शंस होते हैं, जैसे अशोका के इंस्क्रिप्शंस वगैरह हमने इमेजेस भी देखी थी। आगे बढ़ते हैं, Vishwamitra and the rivers. Vishwamitra का कॉन्वर्सेशन कौन से रिवर से? ब्यास और सतलज रिवर से। विश्वामित्र कह रहे हैं, O rivers come down from the mountains like two swift horses, like two shining cows that lick their calves. Calves का मतलब पता है क्या होता है? लिक का मतलब हम बोलते हैं ना चाटते हैं इस तरीके से। काफ्स का मतलब क्या होता है? हम बोलते हैं काफ, ये बोलते हैं ये वाला एरिया, ऐसे पैरों का नीचे का एरिया यहाँ पे ऐसे, उसको काफ्स बोलते हैं। You move like chariots to the sea. इसको पहले कॉन्वर्सेशन डायलॉग को पढ़ते हैं, उसका मीनिंग भी है। हम अभी पढ़ते हैं डायलॉग क्या हो रहा है, और इस डायलॉग से आप थोड़ा बहुत तो अंडरस्टैंड कर रहे होंगे कि विश्वामित्र ने कहा कि ओ रिवर्स, आप क्या करिए, आप नीचे आइए, जैसे घोड़े आते हैं ना माउंटेन से, ऐसे इस तरीके से आप नीचे आइए, है ना, और जो ऐसे शाइनिंग काउ की तरह आप ऐसे लगी जो अपने काफ्स को लिक करती हैं। You move like chariots to the sea through the power of Indra. You are full of water and wish to unite with one another. The rivers, अब रिवर कह रही हैं, we who are full of water move along the path the gods have made for us. Once we start flowing, we cannot be stopped. Why do you pray to us, O sage? वो कह रहे हैं कि आप ऐसे आइए, इस तरीके से आइए जैसे आप मिलते हैं। तो कह रही कि नहीं, ये हमारे ऊपर नहीं है, ये तो देवता ने हमारे लिए जो पाथ बनाया है कि भाई इस फ्लो में जाना है, इस रास्ते जाना है, तो वो हमने डिसाइड नहीं किया है, वो तो हमारे लिए गॉड ने सेट करा हुआ है। आप हमें क्यों बुलाना चाह रहे हो? आया समझ में? थोड़ा बहुत हमको समझ में आया। चलो आगे बढ़ते हैं। Vishwamitra, O sisters, please listen to me, the singer who has come from a distance with his chariot and carts. Let your waters not rise above your axles so that we can cross safely. The river, we will listen to your prayer so that you can cross safely. Historians point out that this hymns was composed in the area where these rivers flow. अब ये जो बातें हुई इसमें ऐसा लग रहा है ना कि जो विश्वामित्र एक रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप क्या करिए, जो आपका एरिया है उससे थोड़ा ऐसे ऊपर मत जाइए, ज़्यादा बहिए मत, क्योंकि हमें क्या करना है, जैसे क्रॉस करना है, रिवर को क्रॉस करना है, इस तरीके से वो कह रहे हैं कि हम सेफली क्रॉस कर पाएँ, पार कर पाए रिवर को। तो वो कह रहे हैं कि we will listen to your prayer so that you can cross safely. ठीक है, हम आपकी प्रेयर को क्या करेंगे, सुनेंगे, समझेंगे, लिसन करेंगे, ताकि आप क्या करें, सेफली हमें इस तरीके से इस रिवर को क्या करें, क्रॉस कर पाए, पार कर पाए, है ना। हम बोलते हैं ना पहले जमाने में जाते थे नदियां, पहाड़ को क्रॉस करते हुए, समुद्र को क्रॉस करते हुए, मतलब उस पर रास्ता सफर तय करते हुए जाते हैं। अब हिस्टोरियंस ने कैसे पता लगाया? Historians point out that this hymns was composed in the area where this river flow. अब इससे तो आइडिया आपको लगा ना, जब विश्वामित्र रिवर से बात कर रहे हैं that means वो उस एरिया में गए होंगे ना जहाँ रिवर फ्लो होती होगी। अब मैं अपनी तरह तो नहीं कि फोन में रिवर से बात कर ली, हम भी नहीं कर सकते रिवर से, तो हम भी बात नहीं कर सकते, बट दूर से या टीवी से डायरेक्ट बात कर ली, ऐसा तो कुछ भी नहीं है। जब वहाँ वो एट प्रेजेंट वहाँ गए होंगे, रिवर ऐसे बह रही होगी, तो रिक्वेस्ट की होगी। अब हम मंदिर जाते हैं, मस्जिद जाते हैं, क्या जाते हैं, हम अपने गॉड के सामने प्रेयर करने जाते हैं ना।
बैठे बैठे भी करते हैं, बट हम क्या प्रेफर करते हैं, हम ये बोलते हैं ना कि हम जाएं, मंदिर जाएं, गुरुद्वारे जाएं, चर्च जाएं, ठीक है, हम रिक्वेस्ट करेंगे गॉड से। तो ऐसे ही जब उन्हें रिक्वेस्ट करनी है तो इससे जो हम कॉन्वर्सेशन देख रहे हैं, जो डायलॉग्स एक्सचेंज हुए हैं वो देख रहे हैं, that means river वहां से बह रही होगी, तो विश्वामित्र उनसे वहां रिक्वेस्ट कर रहे होंगे। तो हिस्टोरियंस ने एक आइडिया लगा लिया कि यहाँ से that means ये रिवर फ्लो हो रही है, रिवर का बहाव इस जगह से जहाँ पे विश्वामित्र ने इनसे बात की। आया समझ में? They also suggest that the sage lived in a society where horses and cows were valued animals. इससे ये भी समझ में आया, हमने नाम देखे, किसके नाम देखे, हमने काऊ का नाम देखा, हमने हॉर्स का नाम देखा, देखा कि नहीं देखा? हमने काऊ और हॉर्स का नाम देखा। मतलब जब एक ऋषि मुनि किसका यूज कर रहे हैं, एक काऊ वर्ड यूज कर रहे हैं, मतलब एनिमल्स के नेम यूज कर रहे हैं, कौन से एनिमल, वो भी उन्होंने हॉर्स यूज करे और काऊ यूज करा। इससे आइडिया ये लगाया गया कि that means उस वक्त, उस जमाने में ये जो एनिमल्स है बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते थे, इनका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल था। They also suggested that the sage lived in a society where horses and cows were valued animals. बड़े ही valued animals होंगे, इनकी एक importance होगी, काम के होंगे, ठीक है। That is why the rivers are compared to horses and cows. तभी तो रिवर्स को किनके साथ कंपेयर किया गया, देखा नहीं कि आप इस तरीके से जैसे माउंटेन से दौड़ते हुए घोड़े आते बिल्कुल स्विफ्टली, स्विफ्ट मतलब बहुत ही स्मूथली, मक्खन की तरह हम बोलते हैं, बिल्कुल ही स्विफ्ट तरीके से। तो आप इतने अच्छे से आइए, जैसे आप काऊ इतनी दिखती शाइनिंग, उसमें अपने पैरों को ऐसे लिक करती है, काफ्स को ऐसे लिक करती है, इतने प्यार से इतने अच्छे से आप आइए इस तरीके से। तो किससे किससे कंपेयर करा गया, हॉर्स और काऊ से कंपेयर करा गया। That means ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते थे उस सोसाइटी में, उस जमाने में। Other rivers, especially the Indus and its other tributaries, and the Saraswati are also named in the hymns. The Ganga and Yamuna are named only once. हम आज के टाइम पे इंपॉर्टेंट रिवर किसको मानते हैं? हम बोलते हैं गंगा, यमुना, हम नाम लेते हैं, बट उस टाइम पे इसका नाम मतलब इस पर्टिकुलर उसमें मेंशन एक ही बार है। ज़्यादातर जो नाम है किसके मेंशन है, स्पेशली अदर रिवर्स की बात करें तो इसमें इंडस है और उसकी ट्रिब्यूटरी। ट्रिब्यूटरी का मतलब होता है सहायक नदियाँ। सहायक नदियां जो हेल्प करती, मतलब छोटी छोटी नदियां जब बड़ी नदी से मिलती हैं तो वो ट्रिब्यूटरीज कहलाती हैं। अच्छा कैसे, मैंने आपको एक्सप्लेन भी किया था बट मैं दोबारा कर देती हूँ इस तरीके से। जैसे अदर अदर जो नदियां ऐसे जा रही हैं, है ना, ये ऐसे बह रही हैं, ऐसे अपना अपना बहाव में बहते हुए ऐसे आ रही है, और यहाँ से जो है मेन रिवर ऐसे जैसे इंडस ऐसे बहते हुए आ रही है, है ना, इंडस ऐसे आई बहते हुए, तो ये जो सहायक नदियाँ, छोटी छोटी नदियाँ इससे मिल गई, मर्ज हो गई। अब ये मर्ज हो गई तो एक साथ फ्लो होंगी, साथ में इकट्ठा ऐसे मिलके फ्लो होंगी, मतलब साथ में इनका फ्लो चलेगा, तो ये होती है ट्रिब्यूटरीज। डिस्ट्रीब्यूटरीज भी एक वर्ड होता है, that means क्या होता है, रिवर ऐसे जाती है, जब रिवर अकेली जाती है और टूट जाती है, अलग अलग स्ट्रीम में बढ़ जाती है, वो हो जाता है डिस्ट्रीब्यूटरीज। ठीक है, चलो ये तो एक्स्ट्रा हो गया, बट ट्रिब्यूटरीज मैंने आपको समझाया, आप सोचोगे ये क्या है। यानी जो छोटी छोटी नदियां जब अपना बहती रहती तो मेन नदी में जाके मिल जाती, मेन रिवर में जाके मिल जाएगी। तो इंडस में जब ये उसकी जो ट्रिब्यूटरीज है वो मिल जाएगी, तो इसलिए इंडस का एक इंपॉर्टेंट रोल है।
और किसका रोल है? सरस्वती नदी का। कौन सी नदी का रोल है? सरस्वती नदी का। इनका रोल, इनकी मतलब मेंशन इनके बारे में कहाँ का है, मतलब भजन में इनके बारे में, हाइम्स में इनके बारे में इंफॉर्मेशन मेंशन है। बट अगर हम बात करें कौन सी रिवर की, गंगा और यमुना का जो उनके बारे में मतलब उनका जो नाम आया है उनका सिर्फ एक बार आया है, ठीक है। तो आर्कियोलॉजिस्ट कैसे पता करते थे, कैसे जो हिस्टोरियंस रीड करते थे, जैसे उन्होंने जो डायलॉग एक्सचेंज देखा तो इससे उन्हें समझ में आ गया कि उस ज़माने में ये जो नदियाँ थी, उस ज़माने में ऐसी सोसाइटी थी जहाँ पे एनिमल्स को वैल्यू किया जाता था, और अगर ऋषि मुनि गए थे तो उन्होंने वहीं बात करी होगी जहाँ से ये रिवर फ्लो कर रही होगी, तो इससे उन्होंने आइडिया लगाया, ठीक है, आया समझ में। तो इस तरीके से हम बोल रहे हैं ना कि स्टडी कैसे करते थे ऋग्वेद। तो कुछ जो हाइम्स है वो डायलॉगिक फॉर्म में होते थे, तो डायलॉग फॉर्म में पता चल जाता था कि ये रिवर की इंपॉर्टेंस है या ये एनिमल्स के नाम लिए जा रहे हैं, that means ये इंपॉर्टेंट है। आया समझ में? हिंट से पता लगा देते थे, ठीक है। तो आपको क्या करना है भाई, फटाफट से आपको शेयर कर देनी है इन्फॉर्मेशन और लाइक कर देना है मेरे मोटिवेशन के लिए, जैसे कि मैं कहती हूँ। इसी के साथ ही वीडियो एंड होती है। हम फिर जाएंगे हमारे नेक्स्ट जो है सेशन में, उसमें समझेंगे आगे के चैप्टर को। अभी तो हमने देखा कि जो है ऋग्वेद क्या मतलब क्या इंपॉर्टेंस होती है, क्या कौन से इंपॉर्टेंट ओल्डेस्ट सोर्स है हमारा। फिर हमने देखा उससे पढ़ते कैसे, पता कैसे चलता है, तो वो भी हमें पता चल गया कि डायलॉगिक फॉर्म में जो कॉन्वर्सेशन होते हैं, जो भजन होते हैं, उनसे हमें काफ़ी कुछ जानकारी मिल जाती है कि उस टाइम के ज़माने कैसे थे, क्या एनिमल्स इंपॉर्टेंट होते थे, क्या काम था, ये सारी चीज़ें हमें उससे पता चल जाती है। अगर आप और भी वीडियो के लेक्चर्स देखना चाहते हैं तो आप magnet brains के यूट्यूब चैनल, एप्लीकेशन और वेबसाइट पे देख सकते हैं। ई नोट्स और ई बुक्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ये हाई क्वालिटी के कोर्सेज हैं जैसे कि CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, Vedic maths, crash course, spoken English courses आपको अच्छी क्वालिटी में और 100% फ्री अवेलेबल है। आप हमें अदर प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, एक्स, टेलीग्राम और व्हाट्सएप पे। अपना ख्याल रखें। Thank you so much for watching.